Welcome student, मैं हूं Tande sir, Satpura I T I Manjapur Balaghat. दोस्तों हम स्टार्ट करेंगे commutation. DC generator में commutation क्या होता है, DC generator में commutation क्या होता है। तो आपने इसके पहले सुना होगा कम्यूटेटर के बारे में, कम्यूटेटर के बारे में आपने इसके पहले सुना है। तो कम्यूटेटर का काम क्या है? कम्यूटेटर एक ऐसा मैकेनिकल अरेंजमेंट है जो एसी को डीसी में बदलता है। तो ये एक प्रकार का मैकेनिकल रेक्टिफायर हो गया, है कि नहीं भाई? रेक्टिफायर भी एसी को डीसी में चेंज करता है और कम्यूटेटर भी एसी को डीसी में चेंज कर रहा है। लेकिन हमारा जो रेक्टिफायर है जिसमें सेमीकंडक्टर मटेरियल मतलब कि सेमीकंडक्टर डायोड का यूज़ करते हैं, और उन सेमीकंडक्टर डायोड से हम क्या बनाते हैं, ब्रिज सर्किट बनाते हैं, फुल वेव या हाफ वेव या पूरा ब्रिज सर्किट, मतलब कि full wave rectifier, half wave rectifier, bridge rectifier. तो रेक्टिफायर का जो काम है, यहाँ पर यदि हम लिख दें रेक्टिफायर का रेक्टिफायर का काम भी एसी को डीसी में चेंज करने का है। लेकिन ये जो रेक्टिफायर होता है ये इलेक्ट्रिकल अरेंजमेंट है। कैसा अरेंजमेंट है ये? इलेक्ट्रिकल अरेंजमेंट है। तो ये रेक्टिफायर इलेक्ट्रिकल अरेंजमेंट हो गया और आपका कम्यूटेटर जो है जनरेटर के अंदर लगा हुआ है, ये कौन सा अरेंजमेंट हो गया? मैकेनिकल अरेंजमेंट हो गया। ये मैकेनिकल, क्योंकि मैकेनिकल अरेंजमेंट इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें रोटेटिंग पार्ट है ये, और ये जनरेटर के अंदर रोटेट करता है शाफ्ट के साथ। तो शाफ्ट में ही आपको आर्मेचर भी मिलेगा, शाफ्ट में ही आपको कम्यूटेटर भी मिलेगा, और ये जो आर्मेचर में जो ई एम एफ इंड्यूस्ड हो रहा है उसी ई एम एफ को बाहर निकालने के लिए कम्यूटेटर ही जिम्मेदार है। तो आर्मेचर में एसी जनरेट हो रही है, उसी एसी को कम्यूटेटर के थ्रू हम एसी को डीसी में बदल रहे हैं। तो यही जो प्रोसेस है, यही कम्यूटेटर के द्वारा जो प्रोसेस होगी वही commutation की प्रोसेस होगी। तो commutation में इसमें जो आपको कम्यूटेटर के जो सेगमेंट मिलेंगे, इन सेगमेंट में जो वोल्टेज पहुंच रहा है, जैसे कि वोल्टेज इसमें पहुंचेगा पॉजिटिव और नेगेटिव, दो टर्मिनल निकलेंगे ना इसमें भी। भाई कार्बन ब्रश भी आप कम्यूटेटर के ऊपर लगाते हैं तो वो पॉजिटिव टर्मिनल से पॉजिटिव के जितने भी वेव है उसको कलेक्ट करेगा और एक नेगेटिव को कलेक्ट करेगा। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि ये जो कम्यूटेटर है इसके द्वारा commutation की प्रोसेस कैसी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर यदि commutation की बात करें तो जो दिक दिक परिवर्तक जिसे कहा जाता है, कम्यूटेटर को ही दिक परिवर्तक कहा जाता है, दिक परिवर्तक कहा जाता है। कम्यूटेटर को ही क्या कहा जाता है? दिक परिवर्तक। तो यहाँ पर ये जो commutation है, ये प्रोसेस क्या है, commutation process क्या है? तो आपको ज्ञात होगा कि commutation process होती क्या है। तो commutation हमेशा किस में होगा? डीसी में। तो DC generator में जब भी एक ब्रश, क्योंकि ब्रश की बात किया जाए तो यहाँ पर होता है कार्बन ब्रश। किसकी बात करेंगे हम? कार्बन ब्रश की बात करेंगे। अब ये जो कार्बन ब्रश है, किसी भी जनरेटर में आप देखेंगे तो कार्बन ब्रश जितने पोल होंगे उस हिसाब से लगाया जाता है। जैसे दो पोल है तो कार्बन ब्रश हम यहाँ पर दो कार्बन ब्रश का यूज़ कर रहे हैं। तो ये जो दो कार्बन ब्रश है, तो एक कार्बन ब्रश यदि पॉजिटिव टर्मिनल से है जुड़ा हुआ, और देखिए दोस्तों commutation जो है DC generator में जो commutation होता है, अर्थात कि commutation की जो प्रोसेस होती है वो क्या होती है। तो क्या होता है, जब DC generator में एक ब्रश दो कम्यूटेटर सेगमेंट को स्पर्श करता है, कैसे करता है? ये कोई वाइंडिंग है और इस वाइंडिंग में यहाँ पर ऐसे खांचे बने हुए हैं, सेगमेंट बने हुए हैं, और यहाँ पर एक कार्बन ब्रश लगा हुआ है। ठीक है, ये कार्बन ब्रश यहाँ पर लगा हुआ है। अब यहाँ पर ये जो कार्बन ब्रश है, एक सेगमेंट ये हो गया, ये दूसरा हो गया और ये तीसरा हो गया, तीन सेगमेंट हो गए यहाँ पे। जब कार्बन ब्रश ऐसी सिचुएशन आती है कि दो सेगमेंट के बीच में आ जाए, कैसे आ जाए? दो सेगमेंट के बीच में आ जाए। ये कार्बन ब्रश है, मानकर चलिए ये पॉजिटिव टर्मिनल है इसका, कार्बन ब्रश का, और कार्बन ब्रश का ये जो टर्मिनल है ये दो सेगमेंट में आ जाए, कम्यूटेटर के दो सेगमेंट में, एक फर्स्ट में आ गया, आधा फर्स्ट में आ गया और आधा सेकंड में आ गया। तो ऐसी सिचुएशन जहां होगी तो होता यूं है, डीसी generator में जब एक ब्रश दो कम्यूटेटर के सेगमेंट को स्पर्श करता है तो इसे क्या कहेंगे हम? सेगमेंट। क्या कहेंगे हम? सेगमेंट। सेगमेंट एक, सेगमेंट दो, सेगमेंट तीन, और ये क्या हुआ? कार्बन ब्रश, और ये क्या हो गया? वाइंडिंग हो गई। ठीक है, जब DC generator में एक ब्रश दो कम्यूटेटर के सेगमेंट को स्पर्श करता है तो उन सेगमेंट से जुड़ी हुई जो कॉइल है वो शॉर्ट सर्किट हो जाती है। क्यों होती है? क्योंकि इस इस सेगमेंट में जो करंट होगी वो समझो कि निगेटिव वाली होगी, मतलब कि ये मानकर चलिए उसकी आने वाली धारा यहाँ पर हो रही है, इंटर हो रही है, और इस दूसरे सेगमेंट में धारा बाहर की ओर जा रही है। आप समझिए इस बात को। तो क्या होगा, इसके डायरेक्शन और इसके डायरेक्शन में चेंजेस आ जाएंगे।
अब ये जो कार्बन ब्रश है, कार्बन ब्रश सेगमेंट वन की जो धारा है उसको कलेक्ट करेगा या सेगमेंट टू की धारा को कलेक्ट करेगा? भाई कार्बन ब्रश का काम तो है इसमें जो इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो रही है, ई एम एफ जो जनरेट हो रहा है आर्मेचर में, और आर्मेचर के साथ जो कम्यूटेटर जुड़ा हुआ है, कम्यूटेटर के जो सेगमेंट है उस कम्यूटेटर सेगमेंट का काम ये है कि पॉजिटिव टर्मिनल को अलग एक कार्बन ब्रश कलेक्ट करेगा और निगेटिव टर्मिनल को एक अलग कार्बन ब्रश कलेक्ट करेगा। तो यहाँ पर होता यह है कि यदि एक दो सेगमेंट के बीच में यदि एक कार्बन ब्रश आ जाए तो इसके लिए बड़ी परीक्षा की घड़ी आ जाती है, इस कार्बन ब्रश के लिए बड़ी परीक्षा की घड़ी आ जाती है। तो यहाँ पर शॉर्ट सर्किट की कंडीशन पैदा हो जाती है और आपको पता है कि शॉर्ट सर्किट के कंडीशन में स्पार्किंग होती है, स्पार्किंग होगी तो हमारा commutation स्मूथ हुआ क्या? नहीं हुआ ना भाई। स्पार्किंग होने लगी तो commutation स्मूथ होगा ही नहीं, और उसी स्पार्किंग के कारण जो कार्बन ब्रश है वो घिसाएगा, दूसरा कम्यूटेटर के ऊपर का जो सेगमेंट है, ऊपर का जो भाग है वो घिसाएगा, और हो सकता है तो वो हीटेड होने लगे क्योंकि वो कॉपर का बना हुआ है। तो फिर ऐसा करते हुए उसमें और प्रोसेस में, मतलब कि commutation की प्रोसेस में फॉल्ट आ जाता है। तो यहाँ पर हम देखें कि, कि जो commutation है, ये commutation कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है स्मूथ commutation. अब आपको पता है स्मूथली यदि कोई मोटर रन करती है तो आपको उसमें स्पार्किंग या उसकी स्पीड में कम ज़्यादा परिवर्तन आपको नहीं मिलेगा। वैसे ही यहाँ पर commutation की यदि प्रोसेस यदि स्मूथ हो जाए जनरेटर में तो आपको टर्मिनल पर जो वोल्टेज मिलेगा वो कांस्टेंट मिलेगा, क्योंकि हमें जो वोल्टेज चाहिए ये वोल्टेज के मान में फ्लक्चुएशन नहीं चाहिए। क्योंकि आपने देखा होगा यदि आपके घरों में सप्लाई आता है तो वोल्टेज का मान आपको कांस्टेंट मिलेगा, वोल्टेज का मान कांस्टेंट मिलेगा, वोल्टेज के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता। या तो आपको दो सौ तीस मिल रहा है तो दो सौ तीस ही मिलेगा, दो सौ बीस मिल रहा है तो दो सौ बीस ही मिलेगा, या दो सौ दस मिल रहा है तो कंटिन्यू दो सौ दस ही मिलेगा आपको। यदि एक सौ अस्सी है, एक सौ नब्बे है तो कंटिन्यू आपको एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे ही मिलेगा। हाँ, करंट के मान में परिवर्तन हो सकता है, लेकिन वोल्टेज के मान में कांस्टेंट आपको मिलना चाहिए, क्योंकि वोल्टेज एक ऐसा है ये कांस्टेंट होना चाहिए, तभी जिस इक्विपमेंट को आप लगाएंगे, जिस मशीन को लगाएंगे, जो भी उपकरण आप कनेक्ट करेंगे, तो ये इसमें वोल्टेज का मान जब तक स्थिर नहीं होगा तब तक ये स्मूथली वर्क नहीं करेगा, कोई भी मशीन हो। तो यहाँ पर वही है, यदि DC generator में commutation की प्रोसेस यदि सही नहीं होगी तो आपके टर्मिनल पर जो वोल्टेज मिलेगा वो वोल्टेज सही नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर ये जो commutation है दो प्रकार के होते हैं, इसमें पहला है स्मूथ commutation. तो स्मूथ commutation क्या होता है, आइए देखेंगे स्मूथ commutation क्या होता है।
जब आर्मेचर कॉइल में विद्युत धारा प्रवाह की जो दिशा है उसमें धीरे धीरे परिवर्तन हो, धीरे धीरे परिवर्तन मतलब कि स्लोली स्लोली, तो जब आर्मेचर कॉइल में विद्युत धारा प्रवाह की दिशा में परिवर्तन धीरे धीरे होता है तो वह स्मूथ commutation कहलाता है। तो यहाँ पर ये जो आर्मेचर की कॉइल होगी जहाँ से ई एम एफ इंड्यूस्ड होके आ रहा है और जिस सेगमेंट से जुड़ी होगी, यदि यहाँ पर आपको जो परिवर्तन मिलेगा, ये जो कार्बन ब्रश है इस कार्बन ब्रश में यदि पॉजिटिव टर्मिनल वाला कार्बन ब्रश जिस वोल्टेज को कलेक्ट करेगा, यदि ये स्मूथली करे, मतलब कि बिना स्पार्किंग के, बिना करंट के मान में ज़्यादा परिवर्तन हुए, ज़्यादा फ्लक्चुएशन हुए, या दो का सेगमेंट के बीच में ना आते हुए पहले ही इस सेगमेंट की जो धारा को अपने अंदर से बाहर निकाल ले, ऐसी यदि इनकी जो स्पीड होगी या ऐसी प्रोसेस होगी तो जो commutation होगा वो स्मूथ commutation होगा। तो आपको जो वोल्टेज मिलेगा वो कांस्टेंट वोल्टेज मिलेगा, धीरे धीरे में मतलब कि कांस्टेंट वोल्टेज मिलेगा और यहाँ पर स्पार्किंग नहीं मिलेगी आपको, स्पार्किंग बिल्कुल नेग्लिजिबल स्पार्किंग मिलेगी। तो नेग्लिजिबल स्पार्किंग मिलेगी तो यहाँ पर क्या होगा, आपको पता है ये जो कार्बन ब्रश है इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर ये कैसा रहता है, एज अ इंसुलेटर की तरह वर्क करता है। लेकिन यदि इसमें थोड़ा सा भी जो है टेम्परेचर इंक्रीज हो जाए, राइज हो जाए, तो ये कंडक्टर बन जाता है। तो थोड़ा बहुत जो स्पार्किंग होगी तो वो स्पार्किंग किसके लिए हो जाएगी, इस कार्बन ब्रश के लिए हो जाएगी। तो कार्बन ब्रश में टेम्परेचर आ जाएगा तो ये कंडक्टर बन जाएगा। तो ये जो कम्यूटेटर के ऊपर जब ये चलेगा तो कम्यूटेटर से जो वोल्टेज बाहर निकालने का काम होगा ये कार्बन ब्रश का होगा। तो आपको स्पार्किंग जो मिलेगी टर्मिनल पे वो कम मिलेगी और आपको ऐसा देखने पर समझ में भी नहीं आएगा कि ये ये समझ में आएगा आपको कि ये स्मूथली रन कर रहा है, हमारे commutation की जो प्रोसेस है वो बहुत ईजीली हो रही है। सेकेंड है रफ commutation. रफ commutation जैसे इसका नाम है रफ commutation, तो उस तरीके से इसका भी काम है। इसमें क्या होता है, आर्मेचर कॉइल में विद्युत धारा प्रवाह की जो दिशा है उसमें परिवर्तन तीव्रता से होने लगे। तीव्रता से मतलब कि फास्ट स्विचिंग का काम हो, फास्ट वर्क हो, जो commutation की जो प्रोसेस है उसमें करंट के फ्लो का जो डायरेक्शन है वो फास्ट हो। तो फास्ट होगा तो क्या होगा, आपको टर्मिनल पर जो वोल्टेज मिलेगा वो इस प्रकार के commutation में जो ब्रशों पर क्या होने लगता है, स्पार्किंग होने लगता है। ऐसा क्यों होता है भाई, यहाँ पर ये जो कम्यूटेटर है इस कम्यूटेटर के साथ कार्बन ब्रश जुड़ा हुआ है और इस कार्बन ब्रश का जो काम है ये कम्यूटेटर सेगमेंट से निकलने वाला जो वोल्टेज है उसे आउटपुट के रूप में टर्मिनल वोल्टेज में निकालना, मतलब टर्मिनल बॉक्स पर बाहर निकालने का काम है। यदि यहाँ पर अत्यधिक स्पीडली काम होने लगे, मतलब commutation की प्रोसेस बहुत फास्ट होने लगे, जैसे मैं बोलूँ आपको कि आप इस काम को फास्ट करिए। किसी काम को मैंने बोला आपको पहले स्लो करिए, स्लो कर रहे थे आप तो आपका जो काम है वो नियत समय पर बहुत अच्छे से हो रहा था। अब यहाँ पर यही आपको मैं बोलूँ कि आप काम फास्ट करिए। मैंने बोला आपको किसी वेट को उठाना है, एक सेकेंड में सौ बार आपको वेट को उठाना है और रखना है। अब आपकी जो प्रोसेस हो ये फास्ट हो गई। जब फास्ट हो जाएगी तो आप उठाने में रखने में उठाने में रखने में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंतर मिलेगा आपको प्रोसेस में। तो वैसे ही यहाँ पर भी ये जो कम्यूट कम्यूटेटर है और कम्यूटेटर के सेगमेंट में यहाँ पर जो कार्बन ब्रश जुड़ा हुआ है, यदि ये स्विचिंग का जो काम है, ये स्विचिंग का ही काम होता है, मतलब यहाँ पर एसी को डीसी में परिवर्तन करने का ही काम है। तो ये जो कम्यूटेटर का काम क्या होता है कि ये जो पॉजिटिव जो हाफ साइकिल है, यही पॉजिटिव हाफ साइकिल को ही कलेक्ट करता है ये, तभी चेंज होगा। पॉजिटिव हाफ साइकिल को ही क्या करेगा, ये कलेक्ट करेगा और निगेटिव हाफ साइकिल को एलिमिनेट कर देगा ये। तो निगेटिव हाफ साइकिल ऑटोमेटिकली जो निगेटिव कार्बन ब्रश है उसमें उत्पन्न होने लगता है। अब ये काम यदि फास्ट होगा, स्विचिंग, इनकी स्विचिंग जो है फास्ट होगी, मतलब कि एसी को डीसी में चेंज करने वाला जो काम होगा ये फास्ट होगा, तो इसमें क्या होगा, रफ commutation आ जाएगा इसमें। और जब रफ commutation आ जाएगा तो इसमें यहीं पर कार्बन ब्रश में और कम्यूटेटर के ऊपर स्पार्किंग होने लगेगी, और जब स्पार्किंग होने लगेगी तो आपके टर्मिनल पर वोल्टेज भी कम मिलेगा, दूसरा वाइंडिंग जलने का खतरा रहेगा, तीसरा ये जो तीसरा जो कम्यूटेटर है, कम्यूटेटर के ऊपर कार्बन की काली काली लेयर बन जाएगी, क्योंकि ऑक्सीडेशन भी होने लगेगा टेम्परेचर राइज होने पर। तो उसके कारण यहाँ पर जो ये commutation कहलाएगा, इस टाइप का जो commutation होगा, इसमें क्या होता है कि विद्युत धारा प्रवाह की जो दिशा है उसमें परिवर्तन तीव्रता से होने लगता है, जिसके कारण यह रफ commutation होता है। मतलब इसे क्या कहते हैं हम, रफ commutation कहते हैं। रफ commutation में यहाँ पर धारा प्रवाह की दिशा में परिवर्तन की बात की गई है। तो धारा प्रवाह की दिशा में परिवर्तन यहाँ कैसे हो रहा है, तो देखिए यहाँ पर जो सेगमेंट बना हुआ है, इधर से जो सप्लाई आएगा, मतलब कि आर्मेचर से जो सप्लाई आएगा, जो ई एम एफ आएगा, वो किस पर आएगा, कम्यूटेटर सेगमेंट में आएगा। तो कम्यूटेटर सेगमेंट का काम क्या है, इसका काम है कि सिर्फ पॉजिटिव धारा को ही कलेक्ट करना, मतलब पॉजिटिव साइकिल को ही कलेक्ट करना, नेगेटिव साइकिल को कलेक्ट नहीं करना। भाई तभी तो वो एसी को डीसी में चेंज होगा। तो ये जो है इसके धारा के मान में रैपिडली परिवर्तन होता है, और जब रैपिडली मतलब कि फास्ट परिवर्तन होगा तो आपके टर्मिनल पर वोल्टेज कम मिलेगा, और स्पार्किंग ज़्यादा होगी और लॉसेस बढ़ जाएंगे। तो ये जो जनरेटर है इसमें लॉसेस बढ़ने के कारण आपके टर्मिनल पर जो वोल्टेज है वो कम मिलेगा और इसमें सबसे ज़्यादा आपका कार्बन ब्रश ख़राब होने का ज़्यादा डर रहता है। फिर आप बार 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 कार्बन ब्रश ही चेंज करते चेंज करते रहें, कभी कार्बन ब्रश ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा, कभी कार्बन ब्रश जो है घिस जाएगा, बार बार चेंज करना पड़ेगा। कभी कभी कार्बन ब्रश और कम्यूटेटर सेगमेंट के ऊपर स्पार्किंग होने लगेगी, काले काले धब्बे बन जाएंगे। फिर आपको रेतमल से, रेगमार से आपको क्या करना पड़ेगा, फिर कम्यूटेटर को साफ करना पड़ेगा। तो ये जो प्रोसेस है, ये इन प्रोसेस के कारण, यही रफ commutation की प्रोसेस जो होती है, इसके कारण आपके जो कार्बन ब्रश होते हैं commutation में ब्रशों के ऊपर स्पार्किंग बढ़ जाती है और यही स्पार्किंग को हमें दूर करना है। तो जब भी मेंटेनेंस का जब काम करते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है कि ये जो कम्यूटेटर होता है उस और कार्बन ब्रश, तो उसको रॉकर आर्म से निकाल के पहले हम रेतमल से साफ करते हैं, स्पार्किंग क्यों हो रही है। फिर स्प्रिंग का जो प्रेशर होगा कार्बन ब्रश का, कार्बन ब्रश स्प्रिंग वहाँ लगी होगी तो उसका जो प्रेशर है उस प्रेशर को भी देखेंगे कि ज़्यादा ही तो नहीं घिसा रहा है। ज़्यादा घिसाएगा तो जो कम्यूटेटर है वो कम्यूटेटर के ऊपर कालापन और ज़्यादा जमने लगेगा। तो ये सारी चीज़ों को देखा जाता है। हमें चाहिए स्मूथ commutation. अब हमें स्मूथ commutation प्राप्त करने के लिए क्या करना होगा, तो यहाँ पर commutation की प्रोसेस को स्मूथली करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो commutation प्रक्रिया को निम्न तरीके से आप यहाँ पर समझ सकते हैं। अब कैसे समझेंगे, चलिए देख लीजिए इसे। ये जो अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया उसी को हम डायग्राम से यदि समझें तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा आपको। commutation की जो प्रोसेस होती है इसमें कम्यूटेटर सेगमेंट और कार्बन ब्रश ये दोनों का काम है। शॉर्ट सर्किट के पूर्व क्या होता है, तो commutation प्रक्रिया में निम्न प्रकार से इसे हम आप समझ सकते हैं। ये कॉइल है, कॉइल ए, कॉइल बी और ये कॉइल सी। तो घूर्णन की जो दिशा है इसके डायरेक्शन किस टाइप से है, इस टाइप से है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये रोटेट कर रहा है। और ये जो हो गया आपका कम्यूटेटर सेगमेंट हो गया, इसे क्या कहेंगे, कम्यूटेटर सेगमेंट। ये जो बीच में ब्लैक वाला है ये है माइका, ठीक है, ये कार्बन ब्रश।
कार्बन ब्रश, ठीक है। अब ये जो सेगमेंट है S one, S two, S S three, S four, ये सेगमेंट के नाम है। मतलब कि यहाँ से यहाँ तक जो सेगमेंट है इसके बीच में माइका लगा हुआ है, फिर सेगमेंट टू आ गया, फिर माइका लगेगा, फिर सेगमेंट थ्री आ जाएगा, फिर माइका लगेगा। इस टाइप से जो कम्यूटेटर होता है, कम्यूटेटर के खांचे जिसमें देखेंगे आप अच्छे से तो बीच बीच में बीच बीच में माइका भरा होता है, ये उसके खांचे हैं। और यहाँ पर जो कॉइल है, ये कॉइल की सोल्डरिंग की हुई है। ये क्या है? ये सोल्डरिंग की हुई है। मतलब कि आर्मेचर से जो कॉइल आई हुई है, ये कॉइल को क्या कर देंगे, यहाँ पर हम सोल्डरिंग कर देंगे। तो ये जो कॉइल है, मतलब कि ये आर्मेचर आर्मेचर कॉइल हो जाएगा। ये जो कॉइल है ये आर्मेचर कॉइल है, और यहाँ पर लाके राइजर के ऊपर, किसके ऊपर? राइजर के ऊपर, इसे राइजर कह सकते हैं आप। तो राइजर के ऊपर हमने क्या कर दिया, यहाँ पर सोल्डरिंग कर दिए। तो ये जो कॉइल है एक एक टर्न एक एक टर्न यहाँ पर आकर सोल्डरिंग हो गया इस कम्यूटेटर सेगमेंट में। अब देखिए शॉर्ट सर्किट के पूर्व क्या हो रहा है, ये जो कार्बन ब्रश है ये किसी एक खंड पर रुका हुआ है। मतलब किसी एक खंड की, मतलब यहाँ से जो करंट इस कॉइल में जो करंट अर्थात कि ई एम एफ उत्पन्न हो रहा होगा, यही ई एम एफ कहां पर पहुंचेगा आप? कम्यूटेटर सेगमेंट में। अब ये कम्यूटेटर सेगमेंट क्या करेगा, अर्थात कि कम्यूटेटर क्या करेगा, यह ए सी को डी सी में बदल देगा। तो इसका काम यहाँ यह है कि ए सी की जो वेव शेप है पॉजिटिव और नेगेटिव हाफ साइकिल, उसमें पॉजिटिव की हाफ साइकिल को ही एक्सेप्ट करना, नेगेटिव की हाफ साइकिल को एक्सेप्ट नहीं करना। तो ऐसा पॉजिटिव की हाफ साइकिल को जब एक्सेप्ट करेगा तो वेव शेप कैसी बन जाएगी, इस टाइप से बन जाएगी। वेव शेप ऐसी बनेगी ना, positive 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 half cycle इस टाइप से बनेगा। और नेगेटिव हाफ साइकिल क्या हो गई, गायब हो गई आपकी। तो ये जो positive half cycle positive half cycle यहाँ पर इसी को कलेक्ट करने का काम है कार्बन ब्रश का, और ये चेंज करने का काम है कम्यूटेटर का। किसका काम है? कम्यूटेटर का काम है चेंज करने का। कम्यूटेटर का काम है कि ये सिर्फ इसको ए सी में एसी को डी सी में परिवर्तित करने का काम। और कम्यूटेटर के सेगमेंट का जो काम है, उनका काम है कि सिर्फ पॉजिटिव साइकिल को ही पास कलेक्ट करना, पॉजिटिव साइकिल को ही कलेक्ट करने का काम है, ये सेगमेंट का काम है। अब यहां पर होता क्या है, शॉर्ट सर्किट के पूर्व यदि आर्मेचर में दक्षिणावर्त, तो दक्षिणावर्त क्या होता है, तो आप ऐसा याद रखेंगे इसे बाद। क्या याद रखेंगे? बाद। बाद यानी क्या होता है? बायां। द यानी दायां। तो इसे क्या कहते हैं हम? लेफ्ट। इसे क्या कहते हैं? राइट। अब यहाँ पर दो होता है, एक होता है वामर्त और दक्षिणावर्त। तो वामर्त को आप वामवर्त पढ़िए, तो इसी लेफ्ट को क्या कहेंगे हम? वामवर्त या कहेंगे वामवर्त। क्लियर है सभी को? तो यहाँ पर आपको ऐसा याद रखेंगे, इन शब्दों का जो उपयोग है यहाँ पर ही किया गया है हमारे इलेक्ट्रिकल में, वामर्त और दक्षिणावर्त। तो आपको ये याद रखना है कि वामर्त का मतलब होता है, इसे वामवर्त याद रखेंगे तो बायां याद रहेगा, और बायां मतलब क्या होता है? लेफ्ट होता है। क्लियर है सभी को? और दायां मतलब होता है दक्षिणावर्त। क्या होता है? दक्षिणावर्त। ऐसा याद रखेंगे आप, ठीक है, तो इसमें परेशानी नहीं जाएगी। तो यहां पर यही चीज बोला गया है, यदि आर्मेचर दक्षिणावर्त से में घूर्णन कर रहा है, मतलब राइट, इधर राइट साइड से रोटेट कर रहा है, तो ब्रश उसके विपरीत अर्थात कि वामावर्त दिशा में गतिमान प्रतीत होगा। किस दिशा में होगा? लेफ्ट साइड से गतिमान प्रतीत होगा हमें। राइट साइड कौन रोटेट करेगा? आर्मेचर। लेकिन ब्रश जो है उसके विपरीत दिशा में अर्थात कि वामावर्त दिशा में परिवर्तित मतलब गतिमान प्रतीत होता है। ब्रश क्यू कम्यूटेटर के सेगमेंट एस टू के संपर्क में है। अब ये देखिए, ये जो ब्रश है किसके संपर्क में है? एस टू के संपर्क में है, और वो आर्मेचर कॉइल बी तथा सी से विद्युत धारा प्राप्त कर रहा है। अब आर्मेचर कॉइल बी तथा सी विद्युत धारा कैसे दे रहे हैं, तो आप देखेंगे इसमें ये भी करंट यहाँ से इसको पास करेगी और ये कॉइल भी करंट यहाँ पर इसको पास करेगी। तो यहाँ पर ये जो एस टू सेगमेंट है, ये एस टू सेगमेंट में जो धारा आएगी, इसी धारा को कलेक्ट करने का काम किसका होगा? इस कार्बन ब्रश का होगा। ठीक है। अब यदि इसे हटाकर थोड़ा सा यहाँ बीचों बीच में कर दें, इसे हटा के थोड़ा सा बीचों बीच में कर दें, तो बीचों बीच में कर देंगे तो इसकी जो धारा है ये यहाँ पर ये कलेक्ट कर लेगा। मानकर चलिए इसको यहाँ से हमने हटा दिया और ये दोनों सेगमेंट के बीच में ऐसा ला दिया हमने, तो इसकी भी जो धारा होगी इसे भी कलेक्ट करेगा ये, और इसकी भी जो धारा होगी इसे भी कलेक्ट करेगा।
तो यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाती है, यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है। अब ये ऐसा कैसे होता है, कलेक्ट कैसे कर लेगा? ये जो सेगमेंट है भैया ये तो रोटेट कर रहा है ना शाफ्ट के ऊपर, और ये कार्बन ब्रश को थोड़ी ना पता है कि इसके बाद कौन आने वाला है, उसका तो काम है बस घिसते हुए चलते जाना, इसके ऊपर घिसते हुए चलते जाना, जो उसके लाइन में आ गया उससे वोल्टेज वो ग्रहण कर लेगा, नहीं तो छोड़ देगा। बात सही है कि नहीं? तो यही चीज़ यहाँ पर ये कार्बन ब्रश के कारण होता है। तो कार्बन ब्रश में क्या होता है, यहाँ पर जो आर्मेचर कॉइल है बी तथा सी से विद्युत धारा प्राप्त कर रहा है और दोनों कॉइल में विद्युत धारा प्रवाह की जो दिशा है यहाँ पर दर्शाई गई है। तो इस कॉइल की भी धारा और इस कॉइल की भी धारा दोनों एस टू में आकर इस कार्बन ब्रश में मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर देखने मिलेगा ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि आपको जो वोल्टेज मिलेगा वो कांस्टेंट मिलेगा, मतलब कि काम जो हो रहा है आपका वो स्मूथ commutation का हो रहा है। अब इसी में शॉर्ट सर्किट कब होता है? ये तो शॉर्ट सर्किट होने के पूर्व की कंडीशन है। तो शॉर्ट सर्किट के पूर्व की कंडीशन मतलब कि यहाँ पर जो commutation हो रहा है वो स्मूथ हो रहा है, मतलब इस सेगमेंट की जो करंट है वही करंट को ये बाहर निकालने का काम करेगा। तो इसमें जो commutation की प्रोसेस होगी वो स्मूथ होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन क्या होता है यदि शॉर्ट सर्किट की कंडीशन जब आती है, मतलब कि कार्बन ब्रश दो सेगमेंट के बीच में आकर फंस जाता है, कार्बन ब्रश दो सेगमेंट के बीच में आके फंस जाता है, तब बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो यही प्रॉब्लम को आपको समझना पड़ेगा। तो शॉर्ट सर्किट होने पर, ऑन शॉर्ट सर्किट, तो शॉर्ट सर्किट की होने पर यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसे क्या कहेंगे हम, कॉइल। ठीक है, ये क्या हो गया, कॉइल हो गया। ये कम्यूटेटर, कम्यूटेटर सेगमेंट, ये हो गया आपका माइका जो दो सेगमेंट को अलग अलग डिवाइड करता है, और इसे कहेंगे आप कार्बन ब्रश। अब देखिए यहाँ पर coil A, coil B, coil C, तीन कॉइल है और ये तीनों कॉइल को यहाँ पर सोल्डरिंग कर दिया गया है राइजर के ऊपर। अब आपने इसमें सोल्डरिंग कर दिया, ये जो कार्बन ब्रश है ये कार्बन ब्रश दो सेगमेंट के बीच में एस वन और एस टू के बीच में आ गया। तो होता क्या है, ऐसी स्थिति जो होती है कार्बन ब्रश स्क्रू कम्यूटेटर के सेगमेंट एस वन और एस टू के संपर्क में यहाँ पर आ गया है और वह आर्मेचर कॉइल ए और सी से विद्युत धारा प्राप्त कर रहा है। किससे कर रहा है? ए और सी से विद्युत धारा प्राप्त कर रहा है। तो ये ए से विद्युत धारा मतलब कि यहाँ से करंट यहाँ पर आ रही है और सी से भी करंट यहाँ पहुँच रही है, मतलब इस कार्बन ब्रश पर पहुंच रही है। ये कह सकते हैं सीधे जो करंट है यहाँ से किस में आएगी, इस कार्बन ब्रश में आएगी, और ये सी से भी करंट कार्बन ब्रश पर पहुंचेगी सीधे। मतलब अब ये दो सेगमेंट में जो धारा प्रवाह होने लगा, दो सेगमेंट में धारा प्रवाह होने लगा, तो यहाँ पर क्या होता है, सेगमेंट एस वन और एस टू शॉर्ट होने के कारण, शॉर्ट का मतलब ये होता है कि यहाँ पर कॉइल ए की भी धारा इस कम्यूटेटर मतलब कि कार्बन ब्रश पर आ रहा है और कॉइल सी की भी जो धारा है ये कार्बन ब्रश पर आ रही है। तो ये दोनों सेगमेंट आपस में क्या हो गए, शॉर्ट हो गए। शॉर्ट का मतलब ये है कि इसमें भी वही धारा बह रही है और इसमें भी वही धारा बह रही है। अब दोनों धारा यहाँ पर एक ही सेगमेंट में जब होगी तो आगे भी ऐसा ही होगा। जबकि क्या होना चाहिए, एस वन में धारा इस एस वन से धारा किस में आना चाहिए, इस कार्बन ब्रश में आना चाहिए, और एस टू की धारा एलिमिनेट होना चाहिए। तो एस वन की जो धारा है इस कार्बन ब्रश में आना चाहिए। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, शॉर्ट सर्किट होने पर एस वन की धारा यहाँ पर आ रही, मतलब कि कॉइल ए की भी करंट यहाँ पहुँच रही है और कॉइल सी की भी करंट यहीं पहुँच रही है। अब ये दोनों सेगमेंट आपस में शॉर्ट सर्किट हो गए, मतलब कि ये जो सेगमेंट है इसमें जो माइका लगा हुआ है इसका कोई मतलब नहीं निकला। अब हमारा कम्यूटेटर सेगमेंट इतना बड़ा हो गया, कम्यूटेटर सेगमेंट इतना बड़ा हो गया, तो जब ये दोनों के बीच में एस वन और एस टू के बीच में ये जो माइका है ये किसी काम का नहीं रहेगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एस टू के शॉर्ट होने के कारण कॉइल भी शॉर्ट सर्किट हो जाएगी। अब ये जो इसकी जो धारा है ये धारा कहाँ जाएगी भाई, इसके लिए तो बड़े परेशानी की सबब हो गया ये। इसकी धारा कहाँ जाएगी, इसकी धारा क्या इधर आएगी और इधर जाएगी? नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। तो ये इसके कारण यहाँ पर ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगी, क्योंकि करंट का जो डायरेक्शन है सबके लिए एक ही रहेगा, या तो इंटर करेगी या तो आउट होगी, या तो इंटर करेगी या तो आउट होगी। इसकी भी करंट या तो साथ में इंटर होगी या तो साथ में आउट होगी। तो यहाँ पर इसकी करंट जो है मतलब कि ए की कॉइल ए की करंट और कॉइल सी की करंट, ये दोनों करंट यहाँ पर इंटर हो रही है। लेकिन अब इसकी करंट क्या होगी, इसकी करंट के लिए तो बहुत परेशानी हो गई, क्योंकि ये जो टर्मिनल एक हो गया और ये टर्मिनल इसका टू हो गया, तो ये जो टर्मिनल के जो धारा है ये अब यहाँ पर इनवर्ड यदि होती है तो फिर यहाँ पर ये आउटवर्ड कहाँ से हो जाएगी, तो ये बड़ी दिक्कत हो गई, क्योंकि दोनों की जो कॉइल है ये शॉर्ट सर्किट हो गई, दोनों की कॉइल डेड हो गई ना, मतलब इस कॉइल का कोई मतलब ही नहीं निकला, इस कॉइल में जो धारा प्रवाह हो रही है उसका कोई अस्तित्व नहीं रहा, क्योंकि आपको मालूम है ये दोनों पॉइंट किसी एक ही कार्बन ब्रश में टच हो रहे हैं, तो ये न्यूट्रलाइज हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, न्यूट्रलाइज हो जाएगा। तो न्यूट्रलाइज कब होगा भाई, जब अपने अंदर की जो करंट है वो किसी और को दे दे, और खुद को न्यूट्रल कर ले तभी होगा कि नहीं। तो ये जो कॉइल क्या करती है, इसमें जो वोल्टेज बन रहा है, इसमें जो करंट इंड्यूस्ड हो रहा है, इस करंट को क्या करता है, ये कार्बन ब्रश के ऊपर दे देता है। बोले भैया मैंने लेकर आया था, आप संभालिए, मेरा काम लाने का है, संभालने का काम आपका है। अब कार्बन ब्रश और कम्यूटेटर सेगमेंट क्या करेंगे भाई, उसे तो कहीं ना कहीं उसको फ्लश करना पड़ेगा, तो वो फिर अब स्पार्क करने लगता है। वो क्या करने लगता है, स्पार्क करने लगता है। और यही प्रोसेस होती है शॉर्ट सर्किट की प्रोसेस। और यही प्रोसेस क्या होती है, शॉर्ट सर्किट की प्रोसेस। अब एक्स्ट्रा करंट यहां पर आने लगी तो ये जो कार्बन ब्रश है ये क्या करेगा, ये स्पार्क करने लगता है। तो ये एक्स्ट्रा करंट मतलब शॉर्ट सर्किट की करंट के कारण यहाँ पर अत्यधिक धारा प्रवाहित हो रही है, तो इसके कारण नुकसान किसका हो रहा है, इस कार्बन ब्रश का। और यही कार्बन ब्रश फिर नुकसान किसको पहुंचा रहा है, कम्यूटेटर सेगमेंट को। तो ये प्रोसेस होती है। यहाँ पर लिखा है एस टू के शॉर्ट होने के कारण कॉइल बी शॉर्ट सर्किट हो गई। इस स्थिति में कॉइल बी में से होने वाला जो विद्युत धारा प्रवाह क्या हो जाता है, जीरो हो जाएगा। मतलब उसके करंट को लाने का कोई मतलब नहीं रहा, क्योंकि वो अपनी करंट तो न्यूट्रलाइज कर देगा ना वो। तो न्यूट्रलाइज कर दिया तो यहाँ पर जो इसका जो वोल्ट, इसकी जो करंट मिलना था इसे, वो कलेक्ट नहीं कर पाएगा और इसके कारण जो टर्मिनल की जो वोल्टेज है वो कम हो जाएगी। तो यहाँ पर इन्हीं प्रोसेस को और यदि हम शॉर्ट सर्किट के पश्चात की यदि प्रोसेस समझते हैं तो इसमें और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, शॉर्ट सर्किट के पश्चात क्या होता है, आर्मेचर कॉइल बी के शॉर्ट सर्किट होने के पश्चात जब कम्यूटेटर इसे घूमने की दिशा में जब आगे बढ़ता है तो ब्रश एस वन से संपर्क में रहता है और वह आर्मेचर कॉइल ए तथा सी से एक ही दिशा में होते हैं। आर्मेचर कॉइल ए तथा सी से विद्युत धारा क्या होता है, प्राप्त होता है, मतलब कि एक ही दिशा में है इसीलिए प्राप्त हो रहा है। तो ए तथा सी से विद्युत धारा प्राप्त होता है तो कॉइल बी में विद्युत धारा प्रवाह की जो दिशा है वो शॉर्ट सर्किट से पूर्व की स्थिति में विपरीत हो जाती है। मतलब कि इन ए और सी का जो हो जाएगा करंट के फ्लो की डायरेक्शन एक ही होगी, लेकिन बी की जो डायरेक्शन हो जाएगी वो चेंज हो जाएगी। ऐसा इसीलिए क्योंकि इसके दोनों टर्मिनल कहाँ पर आके शॉर्ट हो रहे हैं, एक ही पॉइंट पर आके शॉर्ट हो रहे हैं, और इसकी जो करंट हो जाएगी ये जीरो हो जाती है। तो जीरो होगी कब, जब ये अपने अंदर की धारा को किसको देगी, आर्मेचर सेगमेंट को दे देगी, मतलब आर्मेचर को दे देगी, और आर्मेचर को देने के बाद ये खुद जीरो हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर स्पार्किंग होने लगती है और इसके करंट के फ्लो का जो डायरेक्शन है अब वो चेंज हो जाता है। अब ये इसके करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज होगा तो जहाँ से ये उत्पन्न हो रही थी, मतलब कि आर्मेचर में जो कंडक्टर से, मतलब कि जहाँ फ्लक्स कट रहे थे और जो ई एम एफ प्रोड्यूस हो रहा था, अब ये रिटर्न उसको ई एम एफ यदि देने लगे तो एक साथ पूरे सर्किट जो है, मतलब जहाँ से ई एम एफ बन रहा है वहाँ तक धक्का पहुंचेगा उसे, मतलब इधर का प्रेशर जहाँ ई एम एफ जनरेट हो रहा है वहाँ तक पहुंचेगा। और इसके कारण उस कॉइल में जितनी उसकी एक जो रिंग होगी, एक छल्ला जो होगा, उस एक छल्ले में करंट का मान जीरो हो जाएगा। क्योंकि आपको मालूम है यदि इधर से भी करंट आए और इधर से भी करंट आए तो इस पॉइंट पर दोनों के करंट का आई का मान ही जीरो हो जाएगा। दिक्कत ये हो जाएगी क्योंकि यहाँ से इस करंट का, इस कॉइल में जो करंट का डायरेक्शन है वो चेंज हो रहा है और उसी लाइन से करंट पहले आ भी रही है ई एम एफ जनरेट होके, किस पर आ रही है, कम्यूटेटर पर। अब ये दोनों का एक ही डायरेक्शन हो जाएगा तो करंट तो न्यूट्रलाइज हो जाएगी, यहाँ पे बंद हो जाएगी। तो उस एक छल्ले में, एक रिंग में करंट फ्लो होना ही बंद हो जाएगा, मतलब कि ई एम एफ बनाना ही बंद कर देगा वो। ई एम एफ बनाएगा जरूर, लेकिन इधर से डायरेक्शन चेंज हो गया तो उसमें जो करंट है वो न्यूट्रलाइज हो गई, मतलब इस कॉइल में धारा के प्रवाह का ई एम एफ जनरेट करने का कोई अस्तित्व नहीं रहेगा। तो ये जो प्रोसेस होती है इसी को यहाँ पर दर्शाया गया है। ए तथा सी से विद्युत धारा प्राप्त करता है तो कॉइल बी से बी में विद्युत धारा प्रवाह की जो दिशा है वो शॉर्ट सर्किट के पूर्व की स्थिति में विपरीत हो जाती है। अचानक धारा की दिशा बदलने के कारण कॉइल बी में रिएक्टेंस वोल्टेज उत्पन्न होने लगता है। और आपको मालूम है रिएक्टेंस क्या होता है, ठीक है। तो ये एक प्रकार का सर्किट में बाधा ही है, बाधा है कि नहीं, मतलब कि रिएक्टेंस जो है ये एक प्रकार का बाधा है। तो ये जो बाधा है ये बाधा उत्पन्न होने लगी तो अचानक क्या है, रिएक्टेंस वोल्टेज उत्पन्न हो जाती है और कॉइल बी में विद्युत धारा की दिशा परिवर्तित हो जाने से उसके द्वारा उत्पन्न होने वाले फ्लक्स की दिशा में भी परिवर्तन हो जाता है। अब यहाँ पर देखो, एक छोटी सी गलती के कारण, एक छोटे से प्रॉब्लम के कारण पूरे सर्किट में फ्लक्स का मान परिवर्तन हो रहा है। तो फ्लक्स की दिशा में परिवर्तन हो जाती है, फलस्वरूप कॉइल बी में स्वप्रेरण के कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने लगता है। और यही विद्युत वाहक बल जो है जो उसमें से हो रहे विद्युत धारा का विरोध करता है, जिसे इसे कहते हैं स्व हाँ इसे कहते हैं स्वप्रेरण या सेल्फ इंडक्शन। अब यदि आगे इसे पढ़ें हम, बड़ा अच्छा लिखा हुआ है, ऊपर है, तो धारा प्रवाह का जो है यह विरोध करने लगेगा। अब सेल्फ इंडक्शन होगा तो जिससे यह उत्पन्न हुआ उसी का विरोध कर रहा है अभी ये। अब हुआ कि नहीं, लेंज का नियम हुआ, तो ये जिससे उत्पन्न हो रहा है अर्थात कि लेंज के नियम के अनुसार हो जाएगा, धारा प्रवाह का जो है ये विरोध करने लगेगा और इस प्रकार विद्युत धारा का कुछ अंश चिंगारी के रूप में सेगमेंट एस टू के द्वारा क्यू ब्रश पर आ जाता है और इसी के कारण हमें कार्बन ब्रश और कम्यूटेटर के ऊपर स्पार्किंग नजर आता है। अब यही स्पार्किंग को यदि हमें एलिमिनेट करना है तो हमें स्मूथ commutation करना होगा जिसमें कोई स्पार्किंग ना हो, तब आपको टर्मिनल पर भी वोल्टेज सही मिलेगा और आपकी जो जनरेटर है वो जनरेटर के पार्ट्स खराब भी नहीं होंगे। तो आप इसे इस तरीके से समझ सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर एस वन और एस टू लिखा है, ये स्पार्किंग है, यही स्पार्किंग के कारण यहाँ पर प्रॉब्लम होता है, शॉर्ट सर्किट के पश्चात यही प्रोसेस होती है, इसे आप समझ सकते हैं। अब यदि commutation को यदि आपको सुधारना है, ग्यारह बजेगा तो आप मुझे बता दीजिएगा, ठीक है। तो commutation को सुधारने के लिए हम यहाँ पर इसकी जो मेथड है कल पढ़ेंगे, क्योंकि इसकी भी बहुत मेथड है। एक होता है विद्युत वाहक बल ई एम एफ commutation, यहाँ दिख रहा है आपको, ठीक है, और दूसरा आपको मिलेगा यहाँ पर रेजिस्टेंस commutation. ये दो प्रकार के commutation का उपयोग करके हम यहाँ पर commutation की प्रोसेस को समाप्त कर सकते हैं, स्पार्किंग की प्रोसेस को समाप्त कर सकते हैं।